हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी के पहले महीने में महिलाओं के शरीर में क्या-क्या परिवर्तन या क्या-क्या बदलाव देखे जा सकते हैं, तो इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानने वाले हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आ, जैसे कि जब भी महिलाओं को कंसीव हो जाता है या प्रेगनेंसी का पहला महीना होता है तो ऐसे बहुत सारे लक्षण होते हैं जो महिलाओं को दिखाई देना शुरू हो जाते हैं। कोई भी महिलाओं की प्रेगनेंसी ऐसी नहीं होती है जिनको कोई भी लक्षण ना आए। आ, बहुत ही कम फीमेल्स ऐसी होती है जिनको कंसीव होने के बाद में भी ओनली पीरियड मिस होने के अलावा कोई लक्षण दिखाई नहीं देते हैं, पर अधिकतर महिलाओं को कोई ना कोई लक्षण जरूर दिखाई देते हैं। और महिलाओं का शरीर तो होता ही ऐसा है जिसमें कि थोड़ा भी आ, कुछ होता है तो उनमें बहुत सारे चेंजेस महिलाओं को देखने को मिलते हैं, जैसे कि पीरियड डिले हो गया, पीरियड नहीं आ रहा, पीरियड जल्दी आ गया। आ, तो इन सब चीज़ों में महिलाओं को बहुत सारे नए नए लक्षण देखने को मिलते हैं। तो जब भी आ, महिलाओं का पहला महीना चलता है, प्रेगनेंसी का फर्स्ट मंथ, तो बॉडी में बहुत सारे उनको बदलाव देखे जा सकते हैं, जैसे कि महिलाओं को बार बार यूरिन आना और उसके बाद में महिलाओं को बहुत ज़्यादा थकान लगना आ, और स्पॉटिंग होना। स्पॉटिंग यानी कि पीरियड्स के दौरान या पीरियड्स की डेट निकल जाने के बाद में महिलाओं को स्पॉटिंग होती है, जिसको कि हम नॉर्मली इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग बोलते हैं। उसके बाद में महिलाओं को बेचैनी हो सकती है, सिर में दर्द हो सकता है और खाना ना खाने का मन हो सकता है। और कई महिलाओं को कंसीव होने के बाद में बहुत ज़्यादा भूख लगने लग जाती है और आ, महिला पहले परेशान रहती थी, पर कंसीव होने के बाद में उनको काफ़ी रिलैक्स फील होता है और ऐसे आ, कोई उनको लक्षण दिखाई नहीं देते जिससे कि पे, आ, पेशेंट परेशान हो या महिला को ऐसा लगे कि नहीं मुझे प्रेगनेंसी होने के बाद में मैं कितना चेंजेस मुझे आ रहा है, ऐसा कुछ नहीं होता है कई महिलाओं को। तो हर एक महिला की प्रेगनेंसी और बॉडी दोनों अलग-अलग होती है। तो महिलाएं कई बार कंसीव होने के बाद में वैसे तो सभी महिलाएं बहुत खुश होती है, पर कई महिलाओं को इतनी ज़्यादा तकलीफ होती है कि जैसे पेट के निचले हिस्से में दर्द होना, बार-बार उल्टी होना, सिर दर्द होना, बुखार रहना, बहुत ज़्यादा वीकनेस फील होना और खाना नहीं खा पाना। तो इससे क्या है, पेशेंट की बॉडी में बहुत वीकनेस आ जाती है, महिला अच्छे से काम नहीं कर पाती है, काम होता है उस पर वो अच्छे से ध्यान नहीं दे पाती है, काम अच्छे से नहीं कर पाती, तो फिर ऐसे में महिलाएं दुखी भी होने लगती है। और महिलाओं को काफ़ी सारे भावनात्मक परिवर्तन महिलाओं के शरीर में आने लगते हैं, जिससे कि अचानक से रोना, अचानक से हंसना, कभी खुश होना, कभी दुखी रहना, ये बहुत सारे परिवर्तन महिलाओं के शरीर में देखने को मिलते हैं। इसके बाद में महिलाओं को चक्कर आना भी एक नॉर्मल होता है कि जैसे हम खड़े हुए और एकदम से सिर भारी होना, चक्कर जैसा फील होना, महिला सिर पकड़ के बैठ जाती है।
तो ये भी प्रेगनेंसी के पहले महीने में ऐसे बदलाव आते हैं महिलाओं के शरीर में। इसके बाद में ब्रेस्ट में दर्द होना, ब्रेस्ट का साइज़ थोड़ा सा बढ़ जाना और निप्पल के आसपास का जो एरिया रहता है एरोला, उनका कलर डार्क होना। तो ये नॉर्मली प्रेगनेंसी होने के बाद में ऐसे महिलाओं में बदलाव आते हैं और कई महिलाओं को इतना तेज दर्द होता है ब्रेस्ट में कि वो सो के उठती है या खड़ी होती है तब भी उनको बहुत आसानी पेन होता है। तो ये जो दर्द रहता है ये कुछ समय के बाद में धीरे-धीरे ठीक हो जाता है। इसके लिए आपको कोई मेडिसिन वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको आसानी दर्द हो रहा है तो आपको डॉक्टर से मिलकर उसके लिए ट्रीटमेंट लेना चाहिए। और इसके बाद में वेट गेन होना, यानी कि फर्स्ट मंथ में तो इतना वेट गेन नहीं होता है, पर प्रोसीजर स्टार्ट हो जाती है आपके दूसरे मंथ में, तीसरे मंथ में थोड़ा-थोड़ा करके वेट गेन होना स्टार्ट हो जाता है। वो पूरी डिलीवरी में यानी कि पूरे नाइन मंथ में महिलाओं का कम से कम 10 से 12 किलो वजन बढ़ना या वेट गेन होना एक नॉर्मल होता है, जो कि हेल्दी प्रेगनेंसी का लक्षण होता है। तो इतने सारे लक्षण होते हैं और बदलाव भी होते हैं ये जो महिलाओं के शरीर में नॉर्मली प्रेगनेंसी के पहले महीने में देखने को मिलते हैं। आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको क्लियर कर पाई हूँ कि प्रेगनेंसी के पहले महीने में महिलाओं के शरीर में क्या-क्या बदलाव हमको देखने को मिलते हैं और ऐसे में जो हस्बैंड होते हैं और उनकी फैमिली के लोग होते हैं उनको महिला का सपोर्ट करना चाहिए, ना कि महिला पे किसी भी काम का प्रेशर बनाना चाहिए। ये क्योंकि हर एक महिला की प्रेगनेंसी अलग-अलग है और आजकल तो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ गई है महिलाओं के साथ में कि उनसे डील करना थोड़ा मुश्किल होता है।
इस वीडियो को बनाने में हमने काफ़ी मेहनत की है, तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आगे आने वाली सारी वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।